हेलो फ्रेंड शुआगत है आपका अपने चनल अवी टेक में मैं अपस्टेक पांडे लेकर आए हूँ आज आपके लिए फिर से एक पैरी सी वीडियो दोस्तों अगर आप लोग एब भी यूस करते हैं तो दोस्तों आपके दिमाग में एक डर जरूर रहता होगा कि कहीं कोई आपकी प्रोफाइल में ताका जाकी तो नहीं कर रहा है या फिर दोस्तों आपकी प्रोफाइल पिक को तो डाउनलोड नहीं कर रहा है दोस्तों ये प्रोबलम गल्स के साथ बहुत ज़्यादा होती है उनको लगता है कि कहीं कोई profile pic हमारी कोई चुपचाप से डाउनलोड तो नहीं कर रहा है या फिर हमारी profile में ताका जहांकी तो नहीं कर रहा है तो दोस्तों आज के इस video में आपको एक छोटी सेटिंग से यानि कि एक छोटी सेटिंग अगर आप पनी profile में कर देंगे तो कोई भी unknown person मतलब कि जो भी जो आपकी friend list में नहीं है कोई भी unknown person आपकी profile pic को view तक नहीं कर सकता है नहीं download कर सकता है नहीं friend list friend request बेच पाएगा और नहीं दोस्तों आप क्या कोई भी post को touch कर पाएगा दोस्तों अगर आप ये setting सीखना चाहते है अपनी FB ID में apply करना चाहते है तो बस वीडियो आपको पूरा लाट तक देखना होगा और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारी चैनल को subscribe नहीं कर रखा है वीडियो चाहते हैं दोस्तों उस page पर जाईए उस page को like कीजेगा और मुझे वहाँ पर message कीजेगा दोस्तों मैं पूरी courses करूँगा कि next वीडियो मैं आपके topic पर उना हूँ तो दोस्तों चलिए चलते हैं directly वीडियो की तरफ तो दोस्तों Facebook पर अपनी profile को lock करने के लिए सबसे पहले आपको अपने Facebook app को open करना होगा दोस्तों जैसे ही आप इस app को open करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का interface सो होगा इसके बाद दोस्तों आपको left side में जो profile pick आपकी बनके आ रहे हैं यहाँ पर simply आपको एक single click कर देनी है दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर click करेंगे आपके सामने आपकी profile open हो जाएगी इसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है यह three dots बनकर आ रहे हैं आपको यहाँ पर simply click कर देना दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर click करेंगे कुछ इस तरह का interface आपके सामने से होगा और आपके सामने कुछ इस तरह से options आ जाएंगे यहाँ पर दोस्तों आपको एक option मिल जाएगा log profile का आपको simply यहाँ पर click कर देना दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर click करोगे यह log profile के जो features होते हैं इसके बारे में आपको बताएंगे और नीचे जो option आ रहा है log your profile आपको simply यहाँ पर एक single click कर देना है दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर click करेंगे लिख कर आ जाएगा you logged your profile इसके बाद आपको करना गया है आपको ok वाली बटन पर click कर देना दोस्तों इस तरह से आप आसानी से अपनी profile को log कर सकते हैं चलिए दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूँ कि जो आपका friend नहीं है आपकी log profile उसको किस तरह से दिखेगी तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पर कुछ भी सो नहीं होगा दोस्तों इस तरह से आप बहुत ही आसानी से अपनी profile को log कर सकते हैं दोस्तों अब बात आती है कि किस तरह से जो आप मैंने अपनी profile log की है इसको unlock किस तरह से किया जाए दोस्तों अपनी profile को unlock करने के लिए simple वही process आपको करना है यहाँ पर आपकी profile pick दिख रहे हैं simply आपको यहाँ पर एक click करने है यहाँ पर click करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको 3 dot मिल जाएंगे आपको 3 dot पर click कर देना है दोस्तों जैसे ही आप 3 dot पर click करेंगे यहाँ पर बहुत सारे options आपके सामने होंगे आपको यहाँ पर unlock profile वाली बटन पर click कर देना है दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर click करेंगे यहाँ पर दोस्तों आपको एक option मिल जाएगा unlock का आपको unlock वाली बटन पर simply click कर देना है और इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर unlock your profile वाली बटन पर click कर देना है दोस्तों जैसे अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक किजेगा अपने फ्रेंट के पास सेर किजेगा और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल मत बूलेगा मिलता हूं कल एक ने वीडियो के साथ एक ने टॉपिक के साथ एक ने ट्रिक के साथ अब तक के लिए बाबा